तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद से ट्रेंड लाइन और सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल निकालना सीख जाओगे। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को नहीं मिला तो वीडियो को सीधा डिसलाइक मार देना, ठीक है। मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ काफ़ी लोगों को ना सपोर्ट रेजिस्टेंस और ट्रेंड लाइन निकालना आता है, लेकिन उन्हें कॉन्फिडेंस नहीं रहता कि उन्होंने जो ट्रेंड लाइन निकाली है, जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस उन्होंने ड्रॉ किया है, क्या वो काम करेंगे, क्या मार्केट उन्हें रिस्पेक्ट करेगा और किस तरह से निकाला जाता है। तो इस वीडियो को अगर आप देख लोगे ना, आपको खुद पर कॉन्फिडेंस आ जाएगा किस तरह से मार्केट रिएक्ट करता है और किस तरह से मार्केट यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस और ट्रेंड लाइन को फॉलो करता है। तो वीडियो को वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मैं अपनी स्क्रीन यहाँ पर सेल कर देता हूँ और आपको बताता हूँ किस तरह से आप यहाँ पर लाइव मार्केट में ट्रेंड लाइन, सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस तरह से आप निकालोगे। चलिए अपनी स्क्रीन यहाँ पर शेयर कर देता हूँ और आपको बताता हूँ किस तरह से आप यहाँ पर काम करोगे, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर हमने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर आप ट्रेंड लाइन, सपोर्ट, रेजिस्टेंस निकालने से पहले तो आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि यहाँ पर आपको टाइम फ्रेम पे ध्यान देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको टाइम फ्रेम पे अगर आप कोई भी एनालाइज करना चाहते हो तो आपको टाइम फ्रेम के ऊपर सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना होता है। टाइम फ्रेम के ऊपर सबसे पहले आप यहाँ पर बड़ा सा टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पर छोटा टाइम फ्रेम पे आप काम कीजिए। तो आपको एनालाइज करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको बड़ा टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ पर वन डे का चार्ट सिलेक्ट कर सकते हो या फिर फोर आवर्स का। तो वन डे का चार्ट सिलेक्ट कर लेते हैं हम, तो इससे हमें आइडेंटिफिकेशन हो जाता है, यानी कि हमें मालूम होता है कि कौन सा ट्रेंड मार्केट में चल रहा है, ठीक है। यहाँ से हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है बड़े टाइम फ्रेम से। अगर मार्केट का मोमेंटम डाउन ट्रेंड का चल रहा है तो मार्केट वेरी चांसेस आए कि मार्केट फिर से डाउन ट्रेंड में अपना ट्रेंड कंटिन्यू करे, ठीक है। मार्केट में अगर अप ट्रेंड चल रहा हो तो मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा अप ट्रेंड जाने की पॉसिबिलिटी क्या ज़्यादा हो जाती है, because of market अगर डाउन ट्रेंड में चल रहा हो तो यहाँ पर सेलर एक्टिव रहते हैं, ठीक है। मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में चल रहा हो तो यहाँ पर सेलर एक्टिव रहते हैं, तो इसका मतलब है कि मार्केट में फिर से डाउनफॉल आ सकता है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है कि नीचे की तरफ हमें देखना होगा कि कहाँ पर सपोर्ट है और उस सपोर्ट को ब्रेक करके मार्केट फिर से अपना ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है। तो सबसे पहले आपको बड़ा टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर लेना है और मार्केट के ट्रेंड को यहाँ पर आपको देखना है। तो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में चल रहा है, क्योंकि मेजर यहाँ पर एक सपोर्ट था तो मार्केट ने सपोर्ट को ब्रेक कर दिया, ठीक है। इसे ब्रेक कर दिया तो मार्केट अभी सेलिंग प्रेशर है, मार्केट में हर एक जगह पर सेलर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। एक भी आपको यहाँ पर ग्रीन कैंडल नहीं दिखाई दे रही है। तो वन डे का टाइम फ्रेम यानी कि एक दिन की कैंडल है, हर एक कैंडल एक दिन की कैंडल है कि उस दिन मार्केट में क्या हुआ। तो हर एक दिन यहाँ पर आपको रेड कैंडल दिखाई देने, यानी कि हर दिन मार्केट में सेलर यहाँ पर बायर्स के ऊपर हैवी हो चुके हैं। तो वेरी पॉसिबिलिटी कि कल भी मार्केट में सेलिंग प्रेशर बन सकता है, ठीक है। यहाँ पर हमें ट्रेंड पता चल गया। तो उस यहाँ पर हमें टाइम को रिड्यूस करना है और यहाँ पर वन आवर्स पे आना है, ठीक है। एक घंटे का टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद हमें अगर कोई यहाँ पर ट्रेंड लाइन, सपोर्ट, रेजिस्टेंस कुछ भी मिलता है तो हम यहाँ पर ड्रॉ करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे हमें पता चल रहा है कि मार्केट में डाउनफॉल अभी शुरू हो चुका है। यहाँ पर देखो दो ई एम ए लगा ले लगा के रखे मैंने, नाइन ई एम ए और फिफ्टीन ई एम ए, ठीक है। आपको यहाँ पर सिंपल इंडिकेटर में जाना है और यहाँ पर आपको ई एम ए सर्च कर लेना है इस तरह से, और यहाँ पर मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल का जो ऑप्शन आएगा यहाँ पर आप सिलेक्ट करके दो बार क्लिक करके ये ये दोनों इंडिकेटर लगा सकते हो, ठीक है। अपने पॉइंट पे आते हैं तो यहाँ पर मार्केट का ट्रेंड अभी डाउन ट्रेंड का दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आपको देखना है कि मार्केट में अभी रिसेंट यानी कि कल के दिन क्या हुआ, यानी कि आज के दिन क्या हुआ मार्केट में आपको देखना है। तो मार्केट में यहाँ पर सेलिंग प्रेशर है बिल्कुल, तो यहाँ पर कुछ भी हमें यहाँ पर कुछ मेजर सपोर्ट रेजिस्टेंस और ट्रेंड लाइन नहीं दिखाई दे रही। तो यहाँ पर आपको टाइम को फिर से रिड्यूस करना है। तो यहाँ पर वन आवर्स के होने के बाद फिर से आपको यहाँ पर फिफ्टीन मिनट का लगा लेना है, ठीक है। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगा लेना है, उसके बाद आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। पंद्रह मिनट में हमें यहाँ पर कुछ तो दिखाई दे रहा है। सिंपल सा आपको क्या करना है, हाँ, तो यहाँ पर एक मेजर पॉइंट हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहली बात कर लेते हैं कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर हमें एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है और एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसे मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, उसके पीछे का लॉजिक बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ से मार्केट में सेलिंग स्टार्ट हुआ, तो मार्केट ने सेलिंग कंटिन्यू किया यहाँ तक। यहाँ पर एक छोटी सी इंडिसन कैंडल बनी, लेकिन मार्केट ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से नीचे की तरफ सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू किया और यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनी। ग्रीन कैंडल जहाँ पर स्टॉप होती है तो यहाँ पर माना जाता है कि वहाँ से सेलर उस पॉइंट से नहीं चाह रहे कि मार्केट वहाँ से ऊपर चला जाए, तो मार्केट उससे नीचे रहे, सेलर चाहते हैं कि मार्केट इसके नीचे रहे, तो वो वाला पॉइंट हो जाता है अपने लिए एक रजिस्टिंग की तरह काम करता है। तो सिंपल उस पॉइंट को मान लो यहाँ से मार्केट नहीं बनाए, इस पॉइंट को आप इस तरह से सिलेक्ट कर लो और यहाँ से आप इस तरह से आप इसे ड्रॉ कर लो इस तरह से, ठीक है। इस तरह से आप ड्रॉ कर लो। मान लो यहाँ तक मार्केट बनाए तो आपको ये ये आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि मार्केट में इस तरह से यहाँ यहाँ पर मार्केट है और यहाँ से मार्केट ने ये, ये जो ग्रीन कैंडल बनी थी यहाँ से मार्केट फॉल हो गया और लास्ट दूसरी जो कैंडल बनी इसी पॉइंट से मार्केट फॉल हो गया। तो इसका मतलब है कि मार्केट में इसी पॉइंट पर सेलर है और सेलर इसी पॉइंट से मार्केट को गिरा रहे हैं। तो अपना ये पॉइंट बनता है एक रेजिस्टेंस पॉइंट। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा कि मार्केट जो ग्रीन कैंडल बनाती है और जहाँ पर स्टॉप हो जाती है तो वो वो वाला पॉइंट हो जाता है अपना सेलिंग प्रेशर वाला पॉइंट। मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में आ रहा हो और एक एक स्पेसिफिक पॉइंट पर मार्केट ग्रीन कैंडल वहाँ पर ब्रेक हो रही हो तो वो मान लेना आप एक वेरी चांसेस आए कि वहाँ पर मार्केट में सेलर अवेलेबल है और उसी पॉइंट से मार्केट को गिराएंगे। देखना उसी पॉइंट से मार्केट बार बार गिरा रहा है, तो मार्केट ने इस पॉइंट से गिराया, इसी पॉइंट से मार्केट ने फिर से सेलर बायर्स को एग्जिट करके सेलर ने फिर से अपना ट्रेंड कंटिन्यू किया। मार्केट में फिर से बायर्स ने कोशिश की, लेकिन इस वाले पॉइंट को देखो, एक कोई पॉइंट नहीं रहता, एक कोई लाइन नहीं रहती, एक जोन रहता है, ठीक है। सेलर का एक जोन रहता है, किसी भी पॉइंट से मार्केट गिर सकता है, एक जोन बनाना होता है हमें। तो यहाँ पर हमने एक जोन बना लिया इस तरह से, ठीक है। ये वाला जोन हो गया अपना इस तरह से।
तो मार्केट में क्या हो रहा है कि इस पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा सेलर है, तो इसके ऊपर मार्केट को नहीं जाने दे रहे। तो ये हो गया अपना एक रेजिस्टेंस, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। देखो मार्केट में यहाँ पर फिर से बायर्स ने कोशिश की, ये वाली कैंडल ये पिन बार कैंडल बनी है, तो ये पहले ग्रीन कैंडल थी, ठीक है। ये ये जिस तरह से ग्रीन कैंडल बनी, ये भी ग्रीन कैंडल थी, लेकिन ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया। इसी पॉइंट पर सेलर है तो मार्केट को फिर से नीचे ले गया। फिर से मार्केट बायर्स ने एंट्री की, फिर फिर से मार्केट में बायर्स ने एंट्री की और यहाँ तक लेके आए, लेकिन ऊपर की तरफ नहीं जाने दिया। फिर से सेलर ने यहाँ पर नीचे की तरफ यहाँ पर इसे नीचे की तरफ ले आए। फिर से मार्केट में यहाँ पर बायर ने सपोर्ट काफ़ी कोशिश की, लेकिन फिर से मार्केट यहाँ पर रिवर्स हो गया। तो वेरी चांसेस आए कि यहाँ पर सेलर का जोन है, इससे मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो ये हमारा हो गया एक रेजिस्टेंस पॉइंट। अभी हम यहाँ पर सपोर्ट यानी कि सप्लाई जोन किस तरह से यहाँ पर ड्रॉ करें। देखो सप्लाई जोन जहाँ पर रेड कैंडल या ग्रीन कैंडल कोई भी क्लोज हो रही हो, बार बार उसी पॉइंट से मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा हो तो वो जाता है अपने लिए एक सपोर्ट पॉइंट। तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि सपोर्ट पॉइंट कहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ए वाला पॉइंट। इसी पॉइंट पर मार्केट में बायर्स यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, इसी पॉइंट से मार्केट में बार बार ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं मार्केट को, ठीक है। मार्केट इसी पॉइंट से ऊपर की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये वाला पॉइंट हो गया सपोर्ट वाला, यानी कि बायर्स नहीं चाहते कि इस पॉइंट को मार्केट ब्रेक करे। अगर मार्केट इस पॉइंट को ब्रेक करेगा तो बायर्स को काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो मार्केट इसी पॉइंट से मार्केट ऊपर की तरफ ढकलने की कोशिश करेंगे बायर्स, और सब सेलर यहाँ से ढकलने की कोशिश करेंगे नीचे की तरफ। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। और आपको इसके पीछे का लॉजिक भी बता देता हूँ कि इस पॉइंट को और इस पॉइंट को क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे, देते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस ज़्यादा ज़्यादा इसे रिस्पेक्ट करते। तो यहाँ पर आप आपने आपको सोच के रखो, ठीक है। मान लो आपने यहाँ पर बाय कर लिया, ठीक है, मान लो आपने यहाँ पर बाय कर लिया और आप, आपका टॉप लॉस होगा यहाँ पर, ठीक है। आपने यहाँ पर बाय कर लिया तो आपका टॉप लॉस होगा यहाँ पर। मार्केट अगर इसके नीचे आ गया, मार्केट अगर इसके तो यहाँ पर आप सिर्फ अकेले नहीं होंगे बाय करने वाले, काफ़ी ज़्यादा लोग होंगे, ठीक है। आप अकेले नहीं यहाँ पर बाय करोगे, काफ़ी लोग यहाँ पर बाय कर लेंगे। तो उन लोगों के टॉप लॉस कहाँ पर लगेंगे, उन लोगों के टॉप लॉस कहाँ पर लगेंगे, उन लोगों के टॉप लॉस लगेंगे इसी पॉइंट पर, उन लोगों के टॉप लॉस लगेंगे, ठीक है। रुक जाओ, हाँ, तो यहाँ पर आपने बाय कर लिया तो आप लोगों के टॉप लॉस इस जगह पर लगेगा। जब भी मार्केट इस वाले जोन को ब्रेक करेगा ना, वो तेजी से मोमेंटम आ जाएगा नीचे की तरफ, ठीक है। वो जो मोमेंटम आएगा ना, वो तेजी से मोमेंटम आएगा नीचे की तरफ, क्योंकि आपने यहाँ पर बाय किया, आपका टॉप लॉस किया, आपने यहाँ पर बाय किया आगे, आपने आपका टॉप लॉस, सारे लोगों को टॉप लॉस इसी पॉइंट पर, किसी का यहाँ पर, किसी का यहाँ पर। तो जो मोमेंटम आता है ना, ये सेल का मोमेंटम होता है। बड़ी सी रेड कैंडल बन जाएंगी नीचे की तरफ, क्योंकि आपका टॉप लॉस सीट हो जाएगा, मार्केट तेजी से नीचे आ जाएगा। और मार्केट का ट्रेंड डाउन ट्रेंड का है तो वेरी चांसेस आए कि मार्केट फिर से डाउन ट्रेंड अपना कंटिन्यू करे, ठीक है। मार्केट यहाँ पर बायर को एंट्री दिलाएगा, इसका ब्रेकआउट भी दे देगा, ब्रेकआउट देकर फिर से एक तेजी से मोमेंटम आ सकता है। तो आपको हमेशा मार्केट में सतर्क रहना है कि फेक ब्रेकआउट को बिल्कुल आइडेंटिफिकेशन करना है, ठीक है। तो ये हो गया अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ठीक है। I hope को आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा किस तरह से मार्केट में support resistance बनाया जाता है और आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता, ठीक है, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता। देखो कोई भी टाइम फ्रेम हो तो यहाँ पर मैं आपको पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा के दिखाऊँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पे लगा दिया, पाँच मिनट पे बिल्कुल सेम रहेगा, कुछ भी यहाँ पर डिफरेंस नहीं होता, ठीक है, कुछ डिफरेंस नहीं होता। देखो आप बिल्कुल एक सप्लाई जोन और एक डिमांड जोन बन रहा है, यानी कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस बन रहा है, काफ़ी मेजर support resistance बोला जाता है। मार्केट अगर इस तरह से एक जोन में अगर काम कर रहा है और इस जोन का ब्रेकआउट आ जाए, चाहे ऊपर की तरफ का ब्रेकआउट हो या फिर नीचे की तरफ का ब्रेकआउट हो, दोनों में से कोई भी अगर ब्रेकआउट आ गया ना तो वो मोमेंटम काफ़ी तेज़ी से आता है, ठीक है। Because of इन पीछे का रीज़न मैंने आपको बता लिया। आप अगर यहाँ पर बाय कर रहे हो तो आपका टॉप लॉसेस यहाँ पर होंगे, तो उन लोगों का टॉप लॉस सीट होगा तो तेज़ी से मोमेंटम आ गया। और मान लो इसी जगह पर मार्केट में सेलर बैठे और यहाँ से मार्केट में, तो यहाँ पर क्या करेंगे, सारे लोग सेल करेंगे इसी पॉइंट से, तो उन लोगों का टॉप लॉस कहाँ पर होगा, उन लोगों का टॉप लॉस होगा इसी पॉइंट पर, ठीक है, इस पॉइंट पर उन लोगों का टॉप लॉस होगा। और जब मार्केट इसका ब्रेकआउट देगा उन लोगों का टॉप लॉस हिट होगा, तो वो यहाँ पर भी एक बड़ा सा मोमेंटम आ सकता है। मार्केट जब भी इस तरह से एक रेंज बनाने लगे, एक चैनल बनाने लग जाए और इसका ब्रेकआउट देता है ना, काफ़ी तेज़ी से मोमेंटम आता है। इस बात पर हमेशा आपको ध्यान रखना है एज ए ट्रेडर, ठीक है। मैं आपको सिंपल से लैंग्वेज में बता रहा हूँ क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। ये हो गया सपोर्ट और रेजिस्टेंस। I hope को आपको समझ में आ गया। कोई भी और डाउट हो तो आप कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। और ये हो गया अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस का, ठीक है। मार्केट में बिल्कुल डाउन ट्रेंड चल रहा है, मार्केट एक मोमेंटम से पुल बैक देके फिर से मार्केट अपना कंटिन्यू डाउन ट्रेंड का जो मोमेंटम है उसे कंटिन्यू कर रहा है। मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में चल रहा हो तो यहाँ पर आपको कभी भी अप ट्रेंड का कोई भी ट्रेंड नहीं लेना है, ठीक है। मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में यानी कि नीचे की तरफ जा रहा हो तो आपको ऊपर का कोई भी ट्रेंड नहीं लेना है। मार्केट लालच दिलाता है, मार्केट क्या करता है, लालच। काफ़ी लोगों को क्या लगता है मार्केट यहाँ से यहाँ तक गिर गया तो मार्केट यहाँ से फिर से रिवर्स हो जाएगा और रॉकेट हो जाएगा, ऊपर की तरफ निकल जाएगा। तो ऐसा मेरे ऐसा बिल्कुल नहीं होता, बिल्कुल नहीं। Beginners को यही हमेशा एक माइंड में रहता है कि मार्केट यहाँ तक सेलिंग में आ गया, इसके नीचे क्यों जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखनी है, मार्केट अगर सेलिंग में जा रहा है तो यहाँ पर सेलर एक्ट, एक्टिव है इस वाले पॉइंट पर, यानी कि मार्केट को कौन अभी चला रहा है, सेलर चला रहा है, बायर्स यहाँ पर नहीं चला रहा है। यहाँ पर हर एक जगह पर आपको वीक बायर्स दिखाई दे रहे हैं। बायर्स के बाद बायर्स के ऊपर इतना दम नहीं कि वो सेलर को यहाँ पर ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल जाए, बिल्कुल वीक बायर्स से। हर एक कैंडल यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, एक छोटी सी ग्रीन कैंडल, बड़ी सी रेड कैंडल, छोटी छोटी ग्रीन कैंडल, बड़ी बड़ी रेड कैंडल। तो यहाँ पर आपको समझ में आना चाहिए कि मार्केट में एक डाउन ट्रेंड शुरू हो चुका है, मार्केट फिर से अपना ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है। मार्केट अगर इसका ब्रेकआउट दे, वेरी चांसेस इसका ब्रेकआउट ही दे देगा और नीचे की तरफ आने लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको सिंपल से बता देता हूँ ट्रेंड लाइन किस तरह से काम करती है। तो यहाँ पर मैं आपको ट्रेंड लाइन का ही बता दूंगा, ठीक है, कोई टेंशन नहीं।
ट्रेंड लाइन किस तरह से निकाली जाती है, तो यहाँ पर आप देख ले, देख सकते हो। चलो इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। तो मान लो यहाँ पर मार्केट चल रहा है इस वाले पॉइंट पर, यहाँ पर इसके ऊपर मार्केट नहीं बना है, तो ट्रेंड लाइन किस तरह से बनाई जाती है। ट्रेंड लाइन बनाने के लिए सिंपल से आपको एक पॉइंट में ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऊपर एक रेजिस्टेंस है, इसी पॉइंट से मार्केट फॉल हुआ, फिर से इसी पॉइंट से फॉल हो रहा है। तो यहाँ पर आपको एक यहाँ पर एक जो वीक है ना, ये जो कैंडल है ना, कैंडल की जो वीक होती है, इस वीक को आपको यहाँ पर इस तरह से क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको इस तरह से दो पॉइंट को मिला देना है इस तरह से, ठीक है। ये वाला ये पॉइंट को इस तरह से आपको दो पॉइंटों को मिला देना है इस तरह, सॉरी इस दो पॉइंट को आपको इस तरह से मिला देना है इस तरह से, ठीक है। दो पॉइंट को अगर आपने मिला दिया तो आपकी एक ट्रेंड लाइन बन जाती है। इस तरह से नहीं कि कोई भी यहाँ पर तीन चार पॉइंट मिलने चाहिए, हाँ वेरी चांसेस आए कि तीन चार पॉइंट मिलने चाहिए, लेकिन आप ट्रेंड लाइन बनाओगे दो पॉइंट को मिलकर, ठीक है, दो पॉइंट को मिलकर आप ट्रेंड लाइन बनाओगे, अगले वाली जो कैंडल बनेगी उस ट्रेंड लाइन को फॉलो करेगी, ठीक है, उस ट्रेंड लाइन को फॉलो करेगी अगले वाली कैंडल, ठीक है। ये बात हमेशा आपको ध्यान में रखनी है। यहाँ से एक कैंडल बन रही थी, यहाँ से इस कैंडल की ट्रेंड लाइन बन रही थी, तो यहाँ तक आया, तो यहाँ पर हमारी ट्रेंड लाइन बन गई यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक बन गई, ठीक है। तो आपको सिंपल इस इस वाली ट्रेंड लाइन को इस तरह से सिंपल से नीचे खींच के लाना है इस तरह से। तो मार्केट इसी पॉइंट से गिर रहा है, मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन का फॉलो फॉलो करके फिर से मार्केट यहाँ से गिरा, मार्केट फिर से यहाँ से पुल बैक देकर एक इसका ब्रेकआउट दिया, ठीक है। अभी ट्रेंड लाइन का क्या किया, ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट दे के ऊपर सस्टेन हो गया, ठीक है, मार्केट ऊपर सस्टेन हो गया। तो यहाँ पर वेरी चांसेस कि मार्केट यहाँ से एक बड़ा सा मोमेंटम आ जाए, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हो एक बड़ा सा मोमेंटम बिल्कुल मार्केट में आया। market trend लाइन को अच्छे से फॉलो करता है। आपको हमेशा ध्यान में रखना है जब आप ट्रेंड लाइन बना रहे हो तो दो पॉइंट को मिलके आपको ट्रेंड लाइन बनाना है, ठीक है। बीच में कोई भी ट्रेंड लाइन बन रही हो आपकी, दो पॉइंट को मिलके अगर ट्रेंड लाइन बन रही है, मार्केट उसी पॉइंट से रिवर्स हो रहा है, तो आपको ये मेजर एनालाइज करना है, मेजर आपको ध्यान में रखना है कि इन दोनों पॉइंट के बीच अगली वाली जो कैंडल बन रही है इसका ब्रेकआउट दे रही है या पर इसका इसको रिस्पेक्ट करके फिर से मार्केट नीचे आ रहा है। तो इस तरह से आप अगर ट्रेंड लाइन बनाओगे तो हंड्रेड परसेंट काम करेगी बिल्कुल, आपको अच्छा सा आपको इन्हीं सब चीज़ों से आपका पैसा बनता है, ठीक है। काफ़ी लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस पे काम नहीं करते। सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर आप अच्छे से ड्रॉ कर लोगे, अच्छे से आप सीख लोगे ट्रेंड लाइन support resistance, तो मार्केट से आपको वेरी चांसेस आए कि आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। मार्केट में इन्हीं सब चीज़ों से पैसा बनता है। अगर आप बार बार ट्रेड ले रहे हो, आपको लॉस हो रहा है, तो आपको इन बातों का हमेशा ध्यान रखना है कि सपोर्ट रजिस्टर और ट्रेंड लाइन किस तरह से आप यहाँ पर निकाल रहे हो, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अच्छा सा कमेंट कर देना। कुछ भी अगर आपको डाउट हो तो डाउट आप बिल्कुल कमेंट में बोल देना, मैं अगला वाला वीडियो उस, उस टॉपिक पे बना दूंगा। आपको कोई भी यहाँ पर टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो बिल्कुल कमेंट कर देना, ठीक है।